सुप्रभात बच्चों, आशा करती हूँ आपको वचन समझ में आ गए होंगे। आज मैं आपको इसके आगे पढ़ाऊंगी। भाववाचक संज्ञा और द्रव्य पदार्थों का प्रयोग हमेशा एक वचन में किया जाता है, जैसे कि पेट्रोल, तेल, पानी, चश्मा, स्वतंत्रता, स्वास्थ्य आदि। ये सब किसमें आते हैं? एक वचन में। कुछ संबंध बताने वाले शब्दों का रूप दोनों वचनों में समान रहता है, जैसे उदाहरण के लिए मामा, मामी। मामा हो चाहे मामी हो, ये दोनों क्या हैं? एक वचन। संज्ञा के अतिरिक्त सर्वनाम शब्दों के भी वचन बदलते हैं। तू सर्वनाम का प्रयोग एक वचन में होता है, जबकि तुम का प्रयोग दोनों वचनों में किया जाता है। जैसे उदाहरण के लिए तू कहाँ जा रहा है, ये एक वचन हो गया। तुम कहाँ जा रहे हो, तो ये एक वचन भी हो सकता है और बहुवचन भी हो सकता है। कुछ शब्दों का रूप नहीं बदलता है, जैसे उदाहरण के लिए फूल, सेब, पेड़, राजा, साधु, बंदर आदि। परंतु इनके साथ ने, पर, में आदि लगने पर इनका रूप बदल जाता है। जैसे उदाहरण के लिए बंदर केला खा रहा है, ये बंदर केले खा रहे हैं, इन दोनों वाक्यों में बंदर शब्द समान है, लेकिन वाक्य के आधार पर क्या हो गया? बंदर केला खा रहा है तो यहाँ पर एक वचन हो गया, और बंदर केले खा रहे हैं तो यहाँ पर बहुवचन हो गया। बंदरों ने केले खाए, इस वाक्य में ने लगने पर बंदर शब्द का रूप ही बदल गया। बंदरों ने केले खाए यानी बहुत सारे बंदर हैं जिन्होंने केले खाए। नीचे कुछ एक वचन और बहुवचन शब्द दिए गए हैं, तो इन्हें हमें ध्यान से देखिए आप। ये इधर एक वचन दे रखे हैं और इधर बहुवचन है। तो सड़क, सड़क का क्या होगा? सड़कें। रात का रातें, पंखा पंखे, ताला ताले, बात बातें, बहन बहनें, चश्मा चश्मे, दरवाजा दरवाजे, अध्यापिका अध्यापिकाएं, घड़ी घड़ियां, नारी नारियां, कविता कविताएं, मक्खी मक्खियां, कन्या कन्याएं, तिथि तिथियां, रोटी रोटियां, पुड़िया पुड़िया, चिड़िया चिड़िया, श्रोता श्रोतागण, शिक्षक शिक्षकगण, युवा युवा वर्ग, कठिनाई कठिनाइयां, तू तुम लोग, उंगली उंगलियां, महिला महिलाएं, लेखिका लेखिकाएं, माता माताएं, माला मालाएं, लता लताएं, जाति जातियां, गुड़िया गुड़िया, बुढ़िया बुढ़िया, छात्र छात्रगण, दर्शक दर्शकगण, कवि कवि वर्ग, माला मालाएं, मैं हम वह वे। इस तरह से आपके ये एक वचन के बहुवचन हो गए। धन्यवाद।